हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Niketank Mogha और the education academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, css को सीखने की सीरीज में आज लेक्चर नंबर 26 है, जिसमें आज हम बात करेंगे visibility property के बारे में। तो वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं नोटपैड प्लस प्लस में। तो बेसिकली विजिबिलिटी जो प्रॉपर्टी होती है css में, ये बेसिकली आप की जो यूज़ में आती है वो इसलिए यूज़ में आती है कि अगर आप कोई भी HTML में एलिमेंट है उसको अगर आप उसकी विजिबिलिटी को अगर हाइड करना चाहते हैं या शो कराना चाहते हैं, then आप यूज़ करते हैं विजिबिलिटी। तो बेसिकली हम यहाँ पे एक डिव क्रिएट कर लेते हैं जिस पर हम ये visibility property को यूज़ करेंगे। CSS apply कर देते हैं डिव, इसको हाइट वगैरह प्रोवाइड करा देते हैं। हाइट रख देते हैं 200 पिक्सल, विड्थ रख देते हैं 200 पिक्सल, बैकग्राउंड कलर रख देते हैं रेड और बॉर्डर दे देते हैं इसको 1 पिक्सल सॉलिड ब्लैक। सेव किया और गूगल क्रोम में रिफ्रेश करके देखते हैं क्या रिजल्ट आया इसका। इसको पहले रन करना होगा हमें, तो रन करने के लिए डेस्कटॉप my file ये रही, इसको रन किया इस तरीके से, तो यहाँ पर आपको इसका रिजल्ट दिख रहा है। अगर अब मैं चाहता हूँ इसकी जो विजिबिलिटी है वो छुप जाए, हाइड हो जाए, तो वो कैसे करूँगा। उसके पहले मैं यहाँ पर एक पैराग्राफ टैग लूँगा और यहाँ पर लिखूँगा welcome. ठीक है, रिफ्रेश करते हैं। अब यहाँ पर मेरे जो कोड है उसमें मैंने एक डिव क्रिएट किया और एक पैराग्राफ टैग में मैंने एक welcome लिखा है। तो बेसिकली अब मैं इसकी जो डिव है, अगर मैं इसकी विजिबिलिटी को सेट करना चाहता हूँ कि ये हिडन रहे या विजिबल रहे, तो मैं सिंपल मुझे visibility property यहाँ पे लिखनी होगी। विजिबिलिटी अगर मुझे हिडन करना है तो मैं लिखूंगा हिडन, सेमीकोलन, सेव करूंगा और करूंगा रिफ्रेश। ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ से जो प्रॉपर्टी है वो हिडन हो गई, वो छुप गई है। अगर आप चाहते हैं कि आपको दिखे then आप यूज़ करेंगे विजिबल, सेव करेंगे और then refresh. अब सबसे बड़ा जो डिफरेंस है, ये काम तो आप डिस्प्ले प्रॉपर्टी नन करके भी कर सकते हैं। सबसे बड़ा जो डिफरेंस है विजिबिलिटी और डिस्प्ले नन में आपको समझना होगा। अगर मैं इस प्रॉपर्टी को यहाँ से करता हूँ हिडन, अब ध्यान से देखिएगा और आपको पता लगेगा कि मैंने पैराग्राफ टैग इस डिव के नीचे क्यों लिया। रिफ्रेश करो, मेरा पैराग्राफ टैग जहां पर लोकेशन में था पहले वहीं पर ही है, ये ऊपर यहाँ पर मूव नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि अगर हम visibility property का यूज करके कोई भी एलिमेंट को अगर हिडन करते हैं तो वो सिर्फ हिडन होता है, वो आपके लेआउट में अपनी पोजीशन पर रहेगा ही रहेगा। बात समझ रहे हैं? अगर मैं यहाँ पर डिस्प्ले करता नन, अगर मैं भी सपोज करो, अगर यहाँ पे मैं करूँ, पहले सेव करके रिफ्रेश करता हूँ, अगर यहाँ पे मैं करता हूँ डिस्प्ले नन, अब आप देखेंगे रिफ्रेश होते ही जो मेरा welcome है ये ऊपर चला जाएगा। रिफ्रेश, ये देखो डिस्प्ले नन में क्या हुआ कि उसका जो लेआउट में से भी वो पूरा का पूरा हिडन हो गया, पूरा का पूरा वो गायब हो चुका है, ठीक है। उसका यहाँ पे उसने अब कोई भी पोजीशन यहाँ पर नहीं लिया। मतलब कि अगर किसी कमरे में कुर्सी आपने रखी है, अगर आप विजिबिलिटी हिडन करोगे तो कुर्सी तो आपको नहीं दिखेगी, लेकिन कुर्सी अपना जो एरिया है वो कैप्चर करेगी करेगी। अगर आप डिस्प्ले में नन कर दोगे तो कुर्सी आपको नहीं भी दिखेगी और वो उसका एरिया भी वहां से गायब हो जाएगा। तो ये डिफरेंस होता है डिस्प्ले नन में और विजिबिलिटी में। वैसे दोनों का काम सेम होता है, लेकिन सबसे बड़ा डिफरेंस इसका ये होता है कि अगर आप विजिबल यूज़ करते हैं आपको दिखेगा, अगर आप विजिबिलिटी में हिडन यूज़ करते हैं then आपको एलिमेंट तो नहीं दिखेगा, लेकिन एलिमेंट का जो एरिया यहाँ पर लेआउट उसने जो कैप्चर किया हुआ है वो अपनी जगह बनाए हुए है, सिर्फ आपको दिख नहीं रहा इस टाइम। ये यहाँ पर एलिमेंट है बस वो दिख नहीं रहा। अगर एलिमेंट यहाँ से हाइड हुआ है, अगर आपको रिमूव करना है then आप यूज करेंगे डिस्प्ले नन, तो पूरा यहाँ से गायब ही हो जाएगा। लेकिन विजिबिलिटी में क्या होता है कि आपका एलिमेंट आपको सिर्फ दिखता नहीं है बट लेकिन वो आपके लेआउट में अपना स्पेस बनाए रखे हुए है। तो ये सबसे बड़ा मेन डिफरेंस होता है विजिबिलिटी का। वैसे तो बहुत छोटी सी प्रॉपर्टी होती है, लेकिन मेन डिफरेंस आपको समझना होगा विजिबिलिटी हिडन और आपका विजिबल का। तो बेसिकली इस लेक्चर में आज इतना ही, बहुत छोटा लेक्चर है लेकिन इंपॉर्टेंट था। आपको मेरा मोटो था कि समझाऊं विजिबिलिटी से भी अगर हिडन वाला काम हो रहा है और डिस्प्ले नन से भी हिडन वाला काम हो रहा है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर इस यूट्यूब चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ करो सब्सक्राइब, बेल आइकन करो प्रेस, वीडियो को अगर पसंद है तो लाइक करो, comment करो, शेयर करो, और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.